साहिब हमरी नगरिया में आया करो आया करो प्रभु दाया करो हम सब जीव अजान हैं साहिब दीन जान प्रभु दाया करो हम सब दीन गरीब जीव को विमल रूप दरशाया करो जो कुछ भूल शूक हो हमसे अग्यजानि चितमेन धरो काल संधि अवजाई कलपना सो प्रभुजी परखाया करो निरमन दास प्रभु प्रेम न शूते दिन दिन भक्ति बढ़ाया करो स्री निरमन ताहब बिने बंदना करते हुए कहते हैं कि हे ताहब हे शद्गुरु स्वामी आप हमारी नगरी में हमारे गाओं में आते रही हैं और बारम बार आप से विने हैं कि आप निश्ची दुरु से आते रहें हम पर दया करते रहें हम सब जीव अजान हैं साहब दीन अजान प्रभु दाया करो क्योंकि हे ताहब हे स्वामी हम जितने जीव हैं सब अजान हैं अज्ञानी हैं ना समझ हमें दीन जानकर हम पर आप दया करें विशय कामना के अधीन होकर हरजी दीन बन गया दीन ते मतलब लाशार बेतहारा जितनी जादा कामना होगी जितना जादा अज्ञान होगा आत्म बोध से रही उतना जादा जीव दीन बनेगा दीन का मतलब गरीब अधात्मी दृष्टी से देखा जाए तो धनी गरीब पर अपर सब दीन है क्योंकि विशय कामनाओं के अधीन है आत्म बोध से रही तो निर्मत आप कहते हैं कि हे साहब हे गुर्देव हम तब अज्ञान हैं अज्ञानी ना समझ हैं और आत्म बोध से रही तो भिशय कामना के अधीन हूँ बने अत्यंद दीन बन गए लाशार हमें ऐसा दीन दरिद रजान कर आप हम पर दया करें कृपा करते रहें हम सब दीन गरीब जीव को विमर रुप दर साया करो हम सब गरीब दीन आत्म शान बिवेग विचार से रहित सैयम साधना से रहित दरिद दीन इसलिए आप हमारी नगरी में आकर अधार कर विमर रुप दर साया करो हमें अपना आत्म बोध देकर ज्ञानों देश देकर हमारे जो हमारा जो निर्वाल आत्म से रूप है उसका बोध हमें देते रहें सबसे बड़ी बात है आत्म बोध होना उसके अभा में बाहर भीतर हर जीव भटक रहा है आत्म बोध न होने के कारण आत्म शान तेर से रहित होने के कारण हम पहले दुन्यादारीक पिछे दोड़ते रहते हैं वहां पुरी शांती नहीं मिलती तो आकाल-पताल में हाथ पह मारते हैं हमारा विमल रूप, विमल निर्मल, स्वक्षिध, बुद्ध स्वरूप का से रिढंते पता हो जाए यह बोध मन में अच्छी तरह से बैठ जाए तो भी दिनता सब खतम अशरूप का बोध बोध हो आँ सद्गुरु द्वारा ही होगा जो कुछ भूल चुक हो हम से अग्यजान चितमेन धरो ही गुर्देव अज्ञान अवस्ट हमारे द्वारा आपकी शेवा में बाद बिहार में कुछ भूल चुक हो जाए तो हम सब को अग्यानी समझ करके हमारी भूल चुक को हमारी गल्ती को अग्चित में रखे न उत्पध्यान न दें काल संधि और जाई कल्पना सो प्रभुजी पर खाया करो हे प्रभु हे स्वामी काल संधि जाई जो हमारी लिए भेंकर बंधन है आप हमें इनकी परक्त करवाते रहें काल मन की कल्पना काल विशेवासना मन की विकार संधि अपने चेतन सुरुप से प्रिथक अपना अधार अपना माली कहीं बाहर मानना जरवस्तों में सुख खोजना जरवस्तों सुख अधार मानना या मन की जो मान्यताएं हैं उनको सुख अधार मानना हमारा रखवाला हमारा मालीक हमारा प्रेरक हमारा मुच्छदाता हम से अलग यह मानना संधी है जहाई जर्शेतन सब कुछ को एक माल लेना मैं ब्रह्म हूँ और यह सारा संसार मेरा ही स्वरूप है मुझसे अलग कुछ नहीं है इस जहाई जैसे कोई आदमे दर्पन के सामने खड़ा हो प्रद्विम दिखाए पड़े और उसी को अपना सुरूप माल ले कि मैं यही हूँ तो जहाई है प्रकाड लेकिन यहाँ जहाई जर्शेतन की अभिन्यता काल संधी जहाई और सार इस चार वानी पंग्रंथी में स्री रामराः सहाजी कहते हैं उसी को त्री पुरांता है बीजक में जी मुख माया मुख ब्रमु मुख और गुरु मुख जो काल है और जी मुख बिशय वातना में पड़ा हुआ है उतमे सुक के निश्यता बताने वाले हैं माया मुख शंधी अपना अधार अपना कल्यान दाता अपना मुख्च दाता अपना मालिक कहीं बाहर मान लेना ब्रमु मुख जड़ते तन का भीनता जाई है और गुरु मुख बिवेक पूर्ण बानी निर्णे पूर्ण बानी जो सारवानी है तो काल हसन दी जाई और कल्पना ये जीव के लिए भड़काव के साधन है है गुरु देव आप हमको इनके अची तरह से परख करवाते रहें ताके हम इनमे कहीं भूले ना निर्मलदात प्रु प्रेम नशूटे दिन दिन भक्ति बढ़ाया करो से निर्मलदाप कहते है हे गुरु देव आपके चर्णों के प्रति आपके ज्यान आपको अवदेश के प्रति हमारा प्रेम छूटे ना किन्त दिनों दिन आपके चर्णों के प्रति हमारी भक्ति बढ़ती रहे आप हमें ऐसा अवदेश दे आपको चर्णों के प्रति आपको अवदेश अवकल्यान के प्रति प्रेम भी बढ़े और भक्ती भी बढ़ेती जाएं मंगल रूप कबीर सर्व गुन आगरा बंदी शोर कृपाल उस्तो जक्त उजागरा दीना नास दयाल गरीब निवाज हैं तारे पतित अनंद प्रभु सुख सागरा चेतन रूप अनूप सकल घडबीर हैं खलदल दलिमल देद बड़े रनधीर हैं साहिव स्वत प्रकात भात सब मेटी हैं जन्म मरन मिठ जाए ताही जो भेटी हैं कृपा सिंधु गुर्दे पधारा जक्त में आप सरिस्करि लेज कृपा करी भक्त के काशी में भय प्रगट जक्त सब जानता निर्मल दात मतिमंद नहीं पहशानता इस पद में सदुरु कबीर की महिमा का भर्णन है मंगल रूप कबीर सर्व गुन आगरा सदुरु कबीर कैसे हैं मंगल रूप मंगल रूप किर्टास रूप कल्यान रूप मंगल मतलब कल्यान मंगल आनन्द मंगल भी हम कहते हैं प्रफन्नता सब मंगल है मतलब सब कुछ बहुत बढ़ी है शुन्दर है मंगल रूप सदुरु कबीर कहते हैं कल्यान रूप है क्रितार सरूप सर्व गुन आगरा और सभी गुनों में आगर आगरा भंडार खाने स्रेश निपून जितने भी सद्गून है उन्समीan सद्गून में सद्रु कबीर निपून है और निपून ही नहीं है उनके भंडार है खानी है बंदी छोर गुरु कृपालन सो जग जानता और ये पूरा समसार में परशिद्ध है ये बात कि सद्रु कबीर कहते हैं बंदी शोर है, बंदी शोर बन्थनों को छुडाने वाले किरिपाल। बोथ देकर सरण में लगाकर प्रन्यादेकर के जीओंके बंथनों को छुडाने वाले किरिपाल। जक्त उजागरा उजागरा प्रसिद्ध इस अंसार में बात प्रसिद्ध है दीनानात दयाल गरिव निवाज है तारे पतीत अनंद प्रभु सुक्षागरा और कैसे हैं दीनानात दीनों के नात जिनका कहीं कोई सहारा नहीं है लाचार अबोधवस अविद्यवस बिश्यासक्तिवस कामनावस जीव अनात बन गए तो अबोधवस कामनावस जो लोग दीन बने हैं उनके नात उनके स्वामी दयाल दयालू गरिब निवाज निवाज करतो यह कृपा करने वाला गरिब निवाज गरिब हों पर कृपा करने वाला और सुख सागरां सुख सागर हैं उनका क्या तारे पतित अनंत प्रभू उत प्रभू ने सत्रुकबीर ने सत्य अपदेश दे करके सच्चा आत्म बोध पारा ज्यान दे करके अशंक पतितों का उधार कर दिया है चेतन रूप अनूप तकल घड़ बीर हैं खलगल दरिमल देत बड़े रनधीर हैं चेतन रूप अनूप उनका उपदेश है उन्हान उपदेश दिया कि सभी शरीर में जो निवाज करने वाला जीव है वो कैसा है चेतन रूप है और अनूप अनूप उपमा रही अनूप जड़तत्तों से स्रवथा विरक्षन जिसके समान कोई दूसरा ना हो जो जिसके उपमा किसी चीज़ से न दी जा सके वो अनूप तो चेतन रूप अनूप सकल घट बीर है सदरुक कबीर का उदेत है कि शरीर में निवाज करने वाला जो चेतन है वो शुद है अनूपम है विलक्षन है और सुयम बीर है वही महान है घट-घट मेरे मात करने वाला जी सरो परी स्रेष्ट है वो ब्रह्म उती को आप जो कुछ कह दें ऐसा उन्होंने उपदेश दिया खल दल, खल का दल, खल दुष्ट, दल समूँ खलों का जो दल है, दुष्टों का जो समूँ, उतको दलिमल देते, उतको रगड देते हैं उन्हें उन्होंने रगड दिया, खल दल कौन? खल दल मानसिक जिकार हर्जी किसे रगड जा रहा है? हर्जी रगड जा रहा है अपने मन के विकार से ही यह सभी हम का सकते हैं, खल दल दुष्टों का समूँ, भ्रमकलपना डिढ़ाने वाले, जो नर्नारी हैं, पुरुहित पंडित हैं, जो हर पकार से गड़त पार पढ़ा करके भड़का देने वाले हैं, उनको रगड दिया, रगड का दिया, मतलब उनका परदा फास कर दिय लेकिन मुखरुबते खल दल यहां पर हैं, मांसिक विकार, खल दलों का जो, दुष्टों का जो समूँ है, मांसिक विकार, उनको सद्गुरु रगड करके नष्ट कर देते हैं, दरमल, रगड देना एकदम, नष्ट कर देना, बड़े रनधीर हैं, क्योंकि वे मांसिक में बड़े रंधीर दिर्टा पुर्वक रन में खड़े रहने वाले कुछल योद्धा हैं। इस पकार से कह सकते हैं कि जो जीव इस शरिर में रहते हुए इसके अंदर के जो विकार हैं मांसिक लड़ाई, मांसिक विकारों से युद्ध उसमें पून हो गया विजी मनों वही काया बीर कबीर हो गया। प्रतिभाः तब की अलग-अलग हो सकती है। लेकिन बाहरी प्रतिभाः बात छोड़ दें तो जो अपने मनिंद्रियों पर पून विजय प्राप्त कर ले, सारे मांसिक विकारों की शेना को नष्ट कर दे। वो काया बीर कबीर हो गया। बाहरी प्रतिभाः में चलता ही है। यह कथन कबीर काया बीर काया में थ्रेश्न। कौन। जिन्हों अपने सारे मांते विकारों को बीविक विचारद्वारा नष्ट कर दिया। बाहरी लडाई में अन जो सत्रू हैं उनको नष्ट कर देना बड़ी सरल बात। लेकिन मांतिक युद में इस सिर रहना यह मुत कठीन है। बड़े-बड़े राजा महराजा चक्रवर्ति के लाने वाले भी अपने मनिंद्रियों के गुलाम बने रहे। इनको रगल करके शांद कर देना यह बड़ी बीरता है। साहिव स्वत प्रकास भात तब मेटी हैं जन्म मरन मिजाय ताही जो मेटी हैं। साहिव स्वत प्रकास स्वत निर्मल स्वत ग्यान का प्रकास किया। अब भात तब मेटी हैं जो स्वत ग्यान का प्रकास सारे भात अध्यास को मिटा देने वाला है। कबिर तब की विशेष्टा शुरुप ज्यान में है। भरम, करपना, निर्ष्वात की बात तो है। लिकुन की विशेष्टा है शुरुप ज्यान का प्रोट देने में। सादुरु कबिर बाहर भटकने की बात नहीं कहा थे। अध्यात्म छेत्र में एक बड़ी कमजोरी, बड़े बड़े ज्यानी हैं, विद्वान हैं, तबस्वी हैं, सादक हैं, बैरागी हैं, इनकी कमी नहीं है। लेकिन इन लोगों में क्या कमी है। उपकारते हैं वह और वहा की बात, क्यों खोचकर में पड़े हैं। वह मतलब हमसे अलग कोई है, वह हमारा अलग्छा है। उसमें हमें मिलना है, उसको हमें पाना है। और वहां मतलब आकात पताल में, मुक्ति का घाम कहीं अलग। शास्त्रों में सही बात भी कही गई है, लेकिन उसकी चर्चा कम लोग करते हैं। यादरत लोग वह और वहां की चर्चा करते हैं। कबिर ताहब कहते हैं, मैं और यहां, या तुम या यहां, मैं आत्म बोज़। और यहां इसी इसी शरीर में रह कर इसें कर इसी दुनिया में अन संतों में और कबिर ताहब में यह फरक है। बहुत सारे संत वह और वहां की बात कहते हैं। अभ्यवरता है, मैं और यहां की बात कहते है, या तुम यहां, मैं या तुम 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 मलवक्राहं की सामने भ्यक्तिकें, अपिटित्य बात कहते हैं, यहां अभी इसु키 इसे, इस धर्ति में इनदर्पें 60 अजट। इसकी बात कहते हैं, इसलिए उन्होंने क्या किया, शाहर सुता प्रकास, हदुर कवीन ने सुता निर्मल ग्यान का प्रकाशन किया, उद्घाटन किया, और भात असम्मेटी हैं, उन्होंने अपने सुरुप ग्यान का उब्देश दे करके, सारे भात अध्यास को मिटा दिया, जन्म मरन मिठ जाए ताही जो भेटी है जो कोई जिग्याश जो साधक मनश उनके जो सुरूप बोध है आत्मग्यान निर्भांद आत्मग्यान उसके जो मुलाकाद कर लेगा उसके मुलाकाद कर लेगा उसको ग्रहन कर लेगा जन्म मरन मिठ जाए उसके जन्म मरन के चक्कर समाप्त हो जाएगा साधुर कबीर का निर्भांद सुरूप बोध मिला सुरूप ज्ञान मिला सारे भास अध्यास नश्ट करने वाले हैं जो उसको ग्रहन कर ले सुरूप ज्ञान को उसके जन्म मरन चकर समाप्त हो किरपाशिंदु गुर्देव पधारा जगत में क्रिपाशिंदु क्रिपा के सागर गुर्देव कबीर जगत में पधारे और आप सरिस्कर लेज क्रिपा करी भक्त के और भक्तों पर क्रिपा करके उन्हें मोसोख से मुक्त करके उनका ज्ञान का बदन चुड़ा करके उन्होंने उसे सभी जीओं को अपने समान बना लिया अब यहाँ पर ताक्रिपासिंदू गुर्देव पधाराज जक्त में, कृपासिंदू गुर्देव कबीर संसार में पधारे, एक पकार से मालों आवतार लेकर के आए, यह आवतारवाद के तरफ के धारना, लेकिन सरी निर्मल का है, यह बात नहीं मानते, कहानी का लहजा उ हैं, लेकिन के रिपंथ में यह बात फुब लदा हुआ है, सरवत एक पारक समाज को छोड़ करके, सब जगा यह अलोकिक्ता शाई हुई है, इसे अगरी पंक्ती में भी कहा गया है, काशी में भै प्रगट, जगा सब जानता, संसार में सब लोग जानते हैं, कि सब लोग ज जनम नहीं लिए, प्रगट हुए, यह समतकार है अंधिश्वास की बात, लेकिन सरी निर्मा सहब एक कहने के तरीका है, वो नहीं मानते कि कबिर सहब जोती रूप में आकर के प्रगट हो गए, वैसे प्रगट हर्जी होता है, जितने जिए सब प्रगट होते हैं, मा के गर् प्रगट हो गए सब, तो कृपा सिंदु गुरुदेव कबीर इस अंसार में पधा रहे हैं, और कृपा करके उद्देह दे करके, सच्चा बोस दे करके, अपने भक्तों को जिग्यासों को अपने समान अपने समान ज्ञानी बना लिए, या सुक्सुरूप बना लिए, काश तो कि में भे प्रगट जगत सब जानता, निर्मालदात मतिमंद नहीं पहचानता, निर्मालता आप काईते हैं, सारा संता जानता है कि सच्चा रुकबीर कादीम प्रगट हुए, लेकिन मन बुद्धी लोग उने पहचानते नहीं है, अब आप लोग साधान हो जाओ, तो स्री निम्रसा का भंडारा शुरू हो रहा है। स्री निम्रसा का भंडारा शुरू हो रहा है। मिले हमारी बारी जी बारी जी। सब संतन को निवति बोलाई जी। शाह से चरन पकारी जी। तो निम्रसा आप कहते हैं कि मैंने सभी संतों को निमंतरा दे करके बुलाया है। और जब भी पधारे जब भी आए तो शाह से शाह प्रसनता उस्सा पुरुवक। बड़ उस्सा के साथ उनके चरनों को धोया गया। मैंने या मैंने उनके चरनों को पकारा। सेवक चतुर ले चरनों दक। और जो चतुर सेवक हैं, कुशान सेवक हैं, भक्त हैं। वे सब उन संतों का चरनों दक ले रहे हैं। अचल करत भैहारी जी। यह जो भक्ती है। संतों परति प्रेम, निष्ठा, भक्त। भक्तों को भैरहित कर देते हैं। और अचल, संतों प्रति प्रेम, भक्ति, ये भक्ति में चल कर देने वाली हैं और जीवों के भै को हरन कर लेने वाली है संतों को बठाया गया, कहा बठाया गया, शील का सिंहातन बिशाकर, शील बिनम्रता, लगुता, शील उत्तमकरित, तो बिनम्रता, लगुता। उजल्टिरित्र का शीहासन फैला करके संतों को बैठाया गया और चित का चमर बैयारी जी और चित के चमर से हवा कने लगा पंखा कने लगा चित के चमर मतलब पंखा ऐसे चमर चित्रे पराद देखा जाता है कोई चितर है कोई राजा बैठे है या कोई भगवान बैठा हुआ है लोग हाथ में से लेकर के बालों गुच्छत रिखे चमान डुलाते रहते हैं यह कहते हैं कि यह चमर सुरा गाय की पुण्ष के बालों के गुच्छा होता है एक प्रकार की गाय उसके बालों गुच्छा जो बहुत मुलायम उसको चमर है कुल मिला कर रहता है कि जब संत बैठ गए तब उनके बात खड़े हो करके उन्हें पंका किया जा रहा है प्रेम प्रसाद प्रिति पनवारा थिरता थार समारी जी अब भोजांकने समय आया तब प्रेम का प्रसाद प्रसाद भाद महा प्रसाद इससे कहते हैं जी उठान को इसे तो प्रेम का प्रसाद प्रेम का भाद और प्रीति पनवारा प्रीति का पनवार प्रीति का पनवार प्रीति का पनवार पत्तल थाल तो प्रीत प्रीत अगर सभी प्रेम ही है लेकिन प्रीत समर्पन निष्ठा तो प्रीत के थाल में प्रेम का प्रसाद प्रेम का भात और थिर्ता थार्त हमारी जी इस थिर्ता की थाली सजाई गई अजब हो गए तब क्या हुआ दया की दाल भाव की भाजी भक्ति भौन बंदारी जी दया की दाल बनाई गई है और भाव भक्ति की भाजी बनाई गई है भक्ति भवन भंडारी जी और इन सब को बनाने वाला कौन भक्ति सोयम भंडारी बन गई है बरी बिराग प्रेम का परवर कर्म करेला तारी जी बराग की बरी है प्रेम का परवर है और कर्म का करेला तल करके भड़ता बनाया गया है इंद्री दमन दही ग्रिद गैलन अचल अचार बिचारी जी इंद्रियों का दमन कर लेना ये दही है और मन का समन कर लेना ये ग्रीद है जो स्रद्धा के गैलन में भर-भर करके रखा गया है अचल अचार बिचारी जी अचल अविशल बिचार सुरुप ग्यान सुरुप बिचार का अचार बनाया गया है खुर्मा खुति लाज का लड़ू पूरन पुरी निकारी जी खुशी का खुर्मा बनाया गया सब लोग जिमें पानी आता होगा खुदी का खुर्मा बनाया गया है और लाज का लड्डू और पूरान पुरी निका जी और संतोस की पूरान पुरी है संतोस की पूरान पुरी बनाई गयी है मन का मोहन भोगरज डारी जल जलेवी का जी और मन की प्रसंता का मोहन भोग बनाया गया है और जल्दी साधना की तिबड़ता की जलेबी छाँचानी जा रही है और इसमें क्या है जाइब कहते हैं गरीब बदाम इलाची की इसमें बीव मसाला डारी जी अने प्रगाग सद्गुनों के गरीब बदाम इलाची की इसमें फुब डाल करके के तेजार किये गए हैं शंद गुरु सब जेमान लागे चली ग्यान गुन गारी जी फिर जब संद गन भोजन करने लग गए तब ग्यान और सद गुनों की गारी चलने लगी गारी गाली गारी मतलब गीत जब पहले जमाने अब तो सब जमाना बदल गया पहले जमाने में जब शादी होती थी तो एक दिन तो पहले बड़ा दिन बड़ात आती थी दूसरे दिन जब बड़ात ठरती थी तब लोग भुजन करने बैढते थे तो महिलाएं एक ओट में परदे कर आर में बैढ करके अनेक पागर इस्ते जोड़ जोड़ करके गाली गीत गायती थी तो में कुछ कहभी कभी अतलिलता भी आ जाती थी पुहरपना भी हो दा रहा था कहीं कभी समार रहता था तो बड़ाती लोग धिरे धिरे भोजन करते थे आनन लेते हुए महिलांगीत गाती रहती थी इसको इस गारी गीत को संतों ने भक्ति ग्यान की तरफ मोड़ दिया अब तब खतम हो गया है पहले था रिवाज कि जहां कहीं संत भोजन बैढते से भंडारा होता था बैढ गय तो जब तक सब चीद परत नी जाती थी तब तक संत लोग भजन गाते से गारी गाते रहते थे उससे यक तो बैरत की बात नहीं होती थी बातवरान बढ़े अच्छा भक्ति भाना पूर्न हो जाता था नहीं तो खाली बैठे हैं कोई यहां बात कर रहा है कोई वहां बात कर रहा है को यह से बड़ा हला अब बैस तब लोग गाने लगे वातवरान बढ़िया लगा सुनने भी बढ़िया लगा बैर से बात जंजर ने खतम तो संद गुरुजन भोजन करने बैठे हैं तब चली ग्यान गुनगारी जी ग्यान खुद गुनों के गारी की गीत चनने लगे निर्मल दाथ संतन गुठान मिले हमारी बाजे तो निर्मल साथ बड़ी भक्ति भावना के साथ कहते हैं जब सभी संद गुरुजन भोजन कर लेंगे तो उनका जो जुठन बचा होगा वो हमारे भाग्या में आएगा उते खा करके हम त्रिप्त हो जाएंगे यह हमारे भाग्या होगा हमें संतों का जुठन मिले कितनी बिनम्रता है साथ एक और तो महा उग्र भैंकर तरकिक साथाथ करने में बड़े निपून और जब तरक चलता है आगे इनका तरक आया है तो ऐसा ऐसा तरक है कि सुनने वाला तो तो तिल मिला जाए लेकिन दुसरी तरफ कितने बिनम्र कितने भक्ति भावना वाले प्रतिभात ही बल्धा गुरू संप्रदा सनातन गाऊं सबस्तंतन को विनेश चुनाऊं गुरूबिन मत मतांतर जूठा अनुमित खोली दिखाऊं शैव शक्त गानपत्य वैशना दिनकर दिन ही प्रखाऊं वाम मार्गी सर्व उपासक गुरूबिन नश्ट बताऊं शास्र वेद कवि कोविद नाश्तिक जहां गुरूपद नहीं पाऊं गुरू की करूं आरती पूजा घंटा संख बजाऊं धूपदीप नैवध्य आरती गुरू का भोग लगाऊं ब्रह्म जीव की दुविध कल्पना कर्पित भर्म मिटाऊं निर्मल दास का संसे नाश्यो ताते गुरुपद ध्याऊं गुरू संप्रदा सनातन गाऊं सब संतन को बिने सनाऊं तो निर्मल दास कहते हैं मैं ये गाता हूं कि गुरू संप्रदा सनातन है सब समय सब संतन को बिने सुनाऊं मैं सब संतों बिने सुना कर के का रहा हूं सब संतंपरती मेरी बिने भावना है कि ये गुरु संपरदा जो है सनातन है अनेक मत्पंद दुनिया में है संपरदा है कोई कुछ मानता है कोई कुछ मानता है कोई कुछ मानता है लेकिन गुरु की पुजा गुरु का महत्व सभी संपरदायों में है संपर्दाय नहीं है जहां गुरु का महत्तुना बताया जाता हो तो इसले देखेंगे तो गुरु संपर्दा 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 है अन्न जो संपर्दा है संपर्दा कोई नहीं है आज जितने मत्पंथ चल रहे हैं इन में से संपर्दान कौन है सब किसी काल में बने तो दुनिया तो अनाती है आज इतने मदपंथे हुएं उनके पहले कोई और मदपंथ रहा होगा तो क्या उन format पंथो में गुरू की महिमा न रही होगी बिना गुरू की किसी ज्वा खुआ होगा तो अनलजी कोई है तो गुरू संपरदा, गुरू मानने का संपरदा आये गुरू की पूजा, गुरू की भक्ति ये सनातन है सब समय से गुरू की पूजा आ रही है जब जिसको भी ज्ञान मिला किसी गुरु द्वारा ही मिला है वेद मंत्र बने दिखे तो गए नहीं थे तो रिष्यों ने बेद मंत्र बनाया और शिष्यों को सुना दिया उसनाने वाला गुरू हो गए उसनने वाला शिष्य या ऐसे और भी ले ले तो कोई भी हुआ गुरु द्वारा ही बोद मिला उमिशद तो एड दुनिया में बड़मान काल में अध्यात्म का ग्रंद कोई है तो उपनिशद है और उपनिशद का अर्थ क्या है उपनिकट निशद ले जाना निकट ले जाना गुरु के निकट ले जाना गुरु के निकट अपने मन को ले जाना गुरु के निकट निशद बैठना निकट बैठना गुरु के निकट बैठ करना यह उपनिशद है तो रिशी शिष्य को दे दिए तो उपनिशद हुआ अधपकार देखें तो कोई भी मत्पंथ हो सब में गुरु का महत्त है गुरु में मत्मतांता जूठा अनुमित खोली दिखाऊं शैव शक्त गानपत बैशनों दिन कर दिन ही प्रखाऊं गुरु के बिना सारे मत्मतांता जूठे है अनुमित खोल दिखाऊं अनुमान कल्पना को खोल करके मैं बता देता हूं कि गुरु के बिना जितने मत्मतांत आतरने सब जूठे हैं, और छोट है, कि अनेक मत को कर गविनाते हैं, कि कि शेव, शाक्त, गंपती, उपासक, गंपत् == गंपत् Whether पूजा चया करने वाले, बैष्नाव, सुरु उपासक, वाममार्गी या अनव प्रकास उपासक, दिन कर दिन ही बनाओता है, दिन कर सूरिय, दिन, दिन तो दिन है ही, दिन में प्रकास किता फैला होता है, सूरज का, तो दिन कर दिन ही प्रकाओं, मैं दिन को जाले के समान, जैसे दिन को जाला, किसी को परमान देना पड़ेगा, जैसे दिन है, परतक्षे है, अभी दिन है, इस सिद्ध करने के लिए किस प्रमान की जरूरत प्रतक्षे ही दिखाए पड़ रहा है ऐसे तह आप कहते हैं अनुमान कलपना को मिटा करके इस पश्ट रुप से दिन कुझाले के समान में परखा देता हूं कि चाहे शेव हो शेव उपासक, सक्ति उपासक, गनपति उपासक, बैशनों, बाम्मारगी और सर उपासक सभी प्रकार उपासना करने वाले गुरु भी नश्ट पताओं गुरु के बिना सब नश्टब होने वाले हैं गुरु के बिना सब धोखा हैं सात्र वेद कभी कोवीद नास्तिक जहां गुर्पद नहीं पाऊं, जहां गुर्पद नहीं है, गुरु का महत्म नहीं है या गुर्पद सुरुप का ज्यान नहीं है, वहां सारे वेद सात्र कभी कोवीद ज्यानी सब एप मानो नास्तिक हैं, नास्तिक नष्ट हो जाने वाल कुछ लोग ऐसे होते हैं जा कहते हैं कि गुरू की कोई जरूरत नहीं है कुछ ऐसे जरू हुए हैं उन्हें किसी गुरू द्वारा धोखा मिला है या इतनी जगाड़ बंदी में रहे कि उनको असे जरू कि अवसर मिला नहीं तब गुरू के गुरू के गुरू बिरूती हो गए लिकुर उनको जो गिन मिला वह भी किसी गुरू द्वारा ही मिला तो जो लोग यह कहते हैं कि गुरू द्वारा गुरू की कोई जरूत नहीं है बटके हुए लोग है तो जरू को नास्तिक लोग हैं, तो दोका में रखने वाली लोग हैं. अर गुरु ना मिले होते तो कखा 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 कबोलना भी ना आता है. जो कुछ हमें मिला है, कि हम ने सोयम ही उत्पन कर लिया. समाज है, बातावरन है. कहीं न कहीं से हम जो कुछ जानते हैं, कहीं न कहीं से सिखे हैं हम तो जहां गुरुपद नहीं पाऊं, जहां गुरुपद मुझे नहीं मिलता है गुरु की भक्ति नहीं मिलती, गुरुपद सुभिसिती के अग्यान नहीं मिलता तो निर्बास आप कहते हैं सब नास्टी के समान है और सब नश्ट हो जाने वाले दोखा में पढ़ रहने वाले हैं गुरू की करूं आरति पूजा घंटा संग बजाओं धूप दीप नेवैद्य आरति गुरू का भोग लगाओं मैं गुरू की पूजा करूंगा उनकी आरति घंटा संग बजा करके गुरू की आरति पूजा करना है धूप दीप नेवैद्य ले करके गुरू का भोग लगाने हो ब्रह्म जीव की दुविध कलपना कलपित भर्म मिटाओं निर्मलदाद का संसे नाश्यो ताते गुरू पध्याओं ब्रह्म और जीव की दुवपरकार की कलपना है लोग कहते हैं ब्रह्म और जीव ये कहें आप कहते हैं मैं एक कलपना को ब्रह्मात्र बता करके इसको दूर कर देता हूँ मेरा सप्रका का संदे मिट गया है इसलिए मैं गुरू के चलनों में प्रेम रखता हूँ और गुरुपद अंदता गत्वा गुरू को देश स्वरूप जो आत्म बोध है उतमें प्रेम रखता हूँ तो ब्रह्म जीव की दिविद कलपना ब्रह्म अर जीव की कलपना जीव अलग है ब्रह्म अलग है और जीव ब्रह्म की एक्ता करना है इस ब्रह्म लोग कहते हैं कि जीव और ब्रह्म की एक्ता कैसे हो तो पहले ये समझना है जीव और ब्रह्म यदि अलग अलग है तो एक्ता करने वाले हम कौन होते हैं और दोनों अलग-अलग हैं तो उनके दोनों की एक्ता कैसे हो सकती है मिटी और पानी अलग-अलग है तो एक करना है तो मिटी को पानी में घोल दिया मिटी घुल गई कहते हैं देखो मिटी पानी दोनों एक हो गए तो देखने भर के लिए एक हो गए है घोलना बंद कर दो, क्रिया बंद कर दो थोड़े देर में मिट्टी निचे बैठ जागी पानी उपर आ जाएगा और कुदिर पचात गर्मी और भाव से पानी उड़ जागा मिट्टी जहां के तहार रह जागी, कहा एक हुए दोनो लगेगा कि दोनों को हमने एक कर दिया है दोनों की एकता कर दिया है हमने तिकिन दोनों जब अलग अलग है तो एक होगे कैसे तो आईशे ही ब्रह्म और जीव जब अलग अलग हैं तो दुनों के एक्ता कैसे करोगे, ब्रह्म भी अखंड, जीव ही अखंड, किसों किसमें मिलाओगे रहे, ब्रह्म और जीव एक्ता करना महा धोखा है, जिए अधात्म की छेत्र में बड़ी गहराइसित से इस प्रश्चिंता मननननन किया जाता है, जीव अखंड, ब्रह्म अखंड, अखंड मिलेगा कैसे, और मिल गए तो दोनों विकारी, अविकारी तो है जदी, तो विकारी का नात हो जाता, ब्रह्म भी मर जागे एक दिन जी भी मर जाएगा, दोनों का नात हो जागा, अतितो खत्म, इसलिए दूनों के एक्ता करने की बात ही गलत लेकिन अब जी समझना चाहें तब जीव ब्रहुन की एक्ता हो सकती कैसे होगी जीव ही ब्रह्म है, ये जान लो बियुक्ता होगी मैं ब्रह्म हूँ ब्रह्म स्रेष्ठ महान किर्तार ऐसा समझ लोगा बोट हो गया आपने को अंतरमुंक कर लिये बस जी-ब्रह्म की एक्ता हो गयी और एकता नहीं करना है भस एची एकताह होगी जिसे में खोजता हूं उव गता जान लिये बस मिल गया एकता हो गई लिकिन लोग ऐसा नहीं करतें रोनों को यलग अलग मान लेते हैं तो जी और ब्रह्म की दिवीत कलपना से निरवास लाकते हैं, जी और ब्रह्म को अलग-अलग मानने की कलपना है, उसको ब्रह्मात बता करके उसको में दूर करता हूं, और मेरा सपका संदे मीट गया, और मैं गुरुपद, मैं प्रेम डढ़ा हूं। गुरुपद, गुरु की चरणों में मैं प्रेम रखता हूं, आउंतता गत्वा, गुरु का जो उपदेश है, स्वसरुप बोध, उस्वसरुप बोध में मैं प्रेम रखता हूं। किया कलिकाल, जो कुछ धर्म कर्म शुब साधन, हरेव अमौलिक लाल, कपट दंब शलशिद्रन छोड़त, है मन कठिन दलाल, कुपत कुचाल, कुमत कुट लाई, तके पराया माल, जह देखों तह भक्षक सब हैं, रक्षक तुम ही कृपाल, निर्मल दात कपटी मन मेरा, बोलत बचन रफाल, तो निर्मत आप कहते हैं, कि शरन तब आयों दिन दयाल, है दिनों पर दयाल करने वाले गुर्देव, मैं अब आपकी शरन में आ गया हूँ, और आपको मैं समर्पित हो गया हूँ, कहा कहों मन भज़त विशयको, तज़त नहीं जनजाले गुर्दे मैं अपनी बात क्या कहूं, ये मेरा मन भज़त विशयको, राथ दिन बितियों का ही भजन करता रहता है, भजन करना, चिंतन करना, इश्मरन करना, याद करना, उतके बारे में सोचते रहना, अभी समान साधक का भी मन भटक जाता है, साधक भी तो आदमी है, अनादिकाल से, उसके मन भी तो विषयक छिंतन है, उसी का अभ्यास है, तो साधक जिग्यास गुरु को सामने निवदन करता है, कि हे गुरुदेव, मैं अपनी बात क्या कहूं, यह मेरा मन रात दिन विषयों का भेजन करता रहता है, विषयों के चिंदन इसमरान करता रहता है, उसी में डूबा रहता है, तजत नहीं जनजाल, यह मन जनजाल को छोड़ता नहीं है, भोग तरफ दोड़ने का काम नहीं छोड़ता, इसकी प्रवित्ती बारवार भोग तरफ दोड़ने की है, इस जनजाल को यह मन छोड़ने के जल्दी तैयार नहीं है, चाहता हूं न उधर न जाओं, लिकिन मन घु मागुमा करके मुझे उसी तरफ ले जाता है. आसात्रिष्णा कनक कामनी मारत उर में भाल और आसात्रिष्णा किसके कनक कामनी कि भोगों की जो आसात्रिष्णा हैं उसका भाला ये मन फिर्दय में बार बार मारता रहता है. मतलब कनक कामनी का असातिर्ष्णम डुबाता रहता है अधिक धन मिल जाए संतार के भोगों को भोगनूं विशय का आनंद ले लूं ये इच्छा उड़ते रहना मन में मानो ये ही भाला मारते रहना है कभी धन का लोग हो गया कभी भोग का लोग हो गया कनक और कामनी धन का लोग और काम बातना कहीं भी पाप हो रहा है इसके मूल में ये दो है या तो धन का लोग है या काम बातना है सारे अनर्थों के मूल में यही है और सारी समस्चाओं के जड़ में यही है धन का लोग और काम की बातना मिर जाए तो दुनिया आस्त्रग बन जाए आसा तृष्णा कनक कामनी मारत उर्मे भाल ये मन आसा तृष्णा कनक कामनी के भोगों के आसा तृष्णा के भाले मेरे हिदे में बार बार में मारता रहता है ज्ञान विलाग भग्दिसास्तंगत हरन किया कलिकाल एक कलिकाल एक कली पापी मन इसने मेरे ज्ञान बिराव भक्ति सरस्तंगत सब को छिन लिया है जो कुछ धर्म कर्म सुबसाधन हरे अमोलिक लाल जो कुछ भी मैंने कुछ धरम करम किया था सिवा भक्ति परुपकार का काम किया था उन अमुलिक, अमुल रतनों को इस मन ने हर लिया, लूट लिया है यह ऐसा कालव अंगर के मेरे पीछे पड़ा हुआ है जहां मन भुगों तरफ दोड़ने लगा उन में सुख के निश्यता करने लगा वह हमारा ज्यान, ध्यान, भक्ति, बिराग, धरम, करम सब लूट गए, नश्ट हो गए और मन बार बार यह से करता रहता है अज़ा ऐसा नहीं होता, तो सब सुधा मिलते हुए भी साधना क सारे समगरी मिलते हुए भी क्यों हम गाफिल में पड़ जाते, क्यों साधान हो जाते कपड़ दंब शर्शिद्र शोड़त है मन कठिन दलाल यह मन बड़ा कठिन दलाल है दलाल, विशवलिया किसी किछीज को दाम उसको चीज़ वाले को कम दाम बताया और बेतने वाले को अधित दाम बता दिया, बीच में अपना जो हुआ, उसको गपक गया तो यह मन भेंकर कुटिल है, भेंकर दलाली लेने वाला है यह कपड दंब दिखावा, छर्शिद्र यह छोड़ता नहीं है कुपत यह बुरे मार्ग में जाना चाहता है कुचाल गलस आचना ही करना चाहता है, कुमत कुटलाई इसमें भेंकर कुद्धी और कुटिलता भरी हुई है तके पराया माल दुसरे के माल को तागता रहता है, दुसरे के धन को दुसरे के पराया भोवेटी के तरफ ही इसकी दौन लगी रहती है बिजाती वस्तूओं के प्रति उधर ही बाराबाइस का ध्यान दौनता है तके पराया माल पराया माल को तागना अधिश्टे से कहें तब अपना जो स्वरूप भाव है उतको छोड़ करके कहीं मन का दौनना पराया माल को तागना है क्योंकि अपना स्वरूप भाव छोड़ कर दुनिया के सब कुछ यो कुछ ये सब पराया ही तो है स्वा और पर दो सत्ता है, स्वा अपना आपा है, पर प्रकृति जाल है, फेर सदेगा साथ पूरा संसार, और मन इधर ही ताकता रहता है बार बार, स्वरुप ग्याने तरफ मन कहां दोड़ता है, स्वरुप ग्याने मन प्रिस्थिर कहां होता है, कि इगड़त रास्ते में द और रक्षक कोई है तो कियो आपी दिखाई पड़ते हैं, निर्मल जीवन, बीवेग बार्यागमान, संथ गुरुज को छोड़ दो, कहीं के भी हूं, किसी मत्पंथ के हूं, उन संथ गुरुजनों छोड़ कर जहाँ जाओ, सब भोग विशय का पड़ पढ़ पढ़ने अवा दुन्यदारी की सिख देने वाले, चलकपट, दम की तरफ परेना देने वाले, दुरुजन, दुरवशन, दुराचान की सिख देने वाले, सब भक्षक ही तो बने हुए हैं, जिनको लोग दुनिया में अपना मानते हैं, नाते, रिस्ते, दार, कुल, कुटुम, परिवाक, लोग, वालु का करते हैं, पिसे बातना का बाल पढ़ाते हैं, तो भक्षक ही हो गया, पढ़ाते हैं, संतारी रिस्ती से वो ठीक है, लिकिन अधात्मि दृष्टिस देखो कल्यान दृष्टिस देखो तब, सब भक्षक बने हुए हैं, बटकाने वाले, गड़त रासा दि ग्वात्मों के औरक्षक है, निर्म्लदाथ कप्की मन मेरा, बोलत बचंड रसाथ, निर्मत है कहते हैं, निर्मत आप कहते क्या हैं, कहना तो नहीं कही है, लिकिन, समान जो लोग हैं, उनके मन के जो साथ बताते हैं, समान लोग ही मन नहीं, भक्ति-पुजा सस्थंग साधना करने वाल लोगों का भी मन कैसा है तो कहते हैं कि यह मन कव्ति बना हुआ है यह बोलत बचन रसाल बात बड़ी मिठी करता है बड़ी मिठी मिठी बात बड़े ज्ञान बैराग की बात लेकिन भीतर महा आंकार बिठी बातना का लोग यही कपट है कपट बाहर कुछ भीतर कुछ बाहर ज्ञान बैराग की बात और भीतर लोग मूँ वासना बाहर त्याग की बात भीतर भोग की वासना यह कपट बाहर बड़ी बिनम्र और भीतर महा आंकारी ते जिर्मात आप कहते हैं गुर्दे ऐसा मन बन गया है और ऐसा मन पीछे लगा हुआ है कहीं छोड़ता नहीं है इतलिए सबसे हार करके छरन तो आयों दिन द्याल है दिन द्याल दिनों पर द्या करने वाले गुर्दे मैं आपकी छरन में ही आया हूँ आपको सबसे होड़ करके मेरा और कहीं को धार नहीं है जो भी साधक है कल्यान चाहने वाले उनके लिए एक मात्र आसरसल है तो बिवेक बैरागवान संत गुरुजन अपने मन का हंकार में पढ़कर के हम कहां से कहां भटक जाएंगे कोई ठीकाना नहीं है लेकिन मन भटकाता है अब मन बढ़कर के एक बार नाचे पर नातनी पर नातन शरू हो गया है जिंद कि बार नातन पढ़तरा जानेगा एक मात्र रक्षक, एक मात्र आत्रास्थल, विवेक वरागवान संग्वजनों की शरन है.